ज्योतिष का 7th House एक बहुत ही इंटरेस्टिंग हाउस होता है। 7th House जनरली रिप्रेजेंट करता है शादी, ये हमने सीखा हुआ है। बट सातवां घर शादी से बहुत कुछ ज्यादा है। आपको पता है पहला घर आप होते हो, फर्स्ट हाउस रिप्रेजेंट्स योरसेल्फ। तो फर्स्ट हाउस की बैंक ऑपोजिट हो जाता है 7th House. तो 7th House also represents other people. तभी एक रीजन है कि आप शादी के अलावा सातवें घर से दूसरे लोगों को भी देखते हो। इनफैक्ट अपनी जो partnerships हैं जो दूसरे लोगों के साथ होती है वो भी आप सप्तम भाव यानी 7th House से देखते हो। So hi guys, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं बहुत दो इंटरेस्टिंग योग कवर करूंगा जहां हम 7th House की स्पेसिफिकली बात करेंगे। सर्टन कॉम्बिनेशंस मैं आपको विजुअली शो करूंगा जहां से हमें दो चीज़ों की आज क्लैरिटी होगी। एक कि आपकी शादी कितनी स्ट्रांग है या कितनी समवॉट afflicted है, और साथ में आपका parameter in context of relationship to other people यानी आपकी partnerships, वो कैसी एक चार्ट को देख के आप एनालाइज कर सकते हैं। So let's get started. ज्योतिष में कोई भी योग कैलकुलेट करने के लिए ना हम जनरली पांच पैरामीटर्स ही यूज करते हैं, और ये जो पांच पैरामीटर्स हैं ये यूनिवर्सल होते हैं कोई भी योग निकालने में, बी इट धन योग या आपको बच्चों का योग देखना है, आपको वेल्थ का योग मैंने चलो रिपीट कर दिया, आपको साथ में शादी का योग देखना है, पार्टनरशिप का योग, तो ये पांच पैरामीटर्स यूनिवर्सल रहेंगे। ये है फर्स्ट, आप देखोगे भाव। भाव का मतलब होता है जो हाउस है उसकी क्वालिटी कैसी है। सेकंड आप देखोगे Bhavesh. Bhavesh का मतलब है कि उस घर के मकान मालिक की स्थिति कैसी है, हम वो चेक करते हैं। तीसरा हम देखेंगे दृष्टि, कि कुछ कुछ अच्छे planets की दृष्टि पड़ रही है नहीं पड़ रही, या किसी नेगेटिव प्लैनेट की दृष्टि पड़ रही है नहीं पड़ रही, वो भी एक पैरामीटर हो जाता है। फोर्थ हो जाता है आपका significator, कारक। जैसे venus आपका लव रिलेशनशिप का कारक हो जाता है, mars आपका ब्रदर्स और मेल फ्रेंड्स का कारक हो जाता है। तो हम कारक यानी significator की स्थिति भी देखते हैं। और पांचवी चीज हम देखते हैं Placement of the Planet. चलिए मैं अब आपको सर्टन पैरामीटर्स बताता हूं जो अगर किसी के चार्ट में बन रहे होते हैं सर्टन Yogas, तो जनरली बहुत ब्राइट चांसेस होते हैं कि नेटिव की बहुत स्ट्रॉन्ग marriage होगी। At the same time strong marriage के साथ साथ उसकी बहुत स्ट्रॉन्ग पार्टनरशिप भी इंसान को नजर आ रही होती है। तो जैसे हम कभी-कभी देखते हैं कुछ लोगों का चार्ट देख के कि सर्टन कुंडलियां होती हैं जो पार्टनरशिप के लिए बनी होती हैं और सर्टन कुंडलियां होती हैं जो पार्टनरशिप के लिए नहीं बनी होती है। अगेन उसके लिए हम वापस 7th Lord की स्थिति देख रहे होते हैं। जो ये पैरामीटर्स हैं ये शादी और पार्टनरशिप दोनों पे एप्लीकेबल हो सकते हैं। मैं आपको एक Disclaimer देना चाहता हूं कि हमें और भी बहुत कुछ चेक करना हो रहा होता है कि आपके planets कौन से नक्षत्र में बैठे हैं, आप कौन सी दशा अंतर्दशा से ऑपरेट कर रहे हैं, आपकी लगन कुंडली कौन से असेंडेंट की बन रही है। ये बहुत फर्दर टॉपिक्स हैं जिनको हम इनटू कंसिडरेशन लेंगे। कोई prediction या जजमेंट देते हुए, but as a general level ये इंफॉर्मेशन बेसिस पे आप जनरल prediction कर सकते हैं कि इंसान की शादी और उसकी पार्टनरशिप जनरली कैसी रहेगी। पहला combination, condition of the planet sitting in the seventh house, क्या वो एग्जॉल्टेड है या वो ओन हाउस में है या तीसरा वो डेबिलिटेटेड है। अगर वो एग्जॉल्टेड या ओन हाउस में है तो जनरली वो एक स्ट्रॉन्ग मैरिज या पार्टनरशिप हो जाती है, क्योंकि सातवां घर जो भाव हो गया वो स्ट्रॉन्ग हो गया। ऑन दी अदर हैंड अगर planet in the seventh house अगर नीच का कोई बैठा है तो फिर वो एक नेगेटिव बात हो जाएगी। So the steps to follow for combination one, number एक, आप चेक करोगे कि सातवें घर में प्लैनेट कौन सा लिखा हुआ है, वो स्टेप वन है। स्टेप टू, आप चेक करोगे जो प्लैनेट सातवें घर में बैठे हुए हैं वो एग्जॉल्टेड है या ओन हाउस में है। अगर एग्जॉल्टेड या ओन हाउस में है यानी बहुत स्ट्रॉन्ग मैरिज और पार्टनरशिप हो गई। तीसरा स्टेप है, अगर चेक करो कहीं डेबिलिटेटेड तो नहीं हो। अगर डेबिलिटेटेड है तो अगेन वो फिर थोड़ी सी वीक मैरिज और पार्टनरशिप हो गई, डिले इन मैरिज और प्रॉब्लम्स इन पार्टनरशिप भी दिखाएगा। ये तीन स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। और चौथा स्टेप है, अगर ना एग्जॉल्टेड डेबिलिटेटेड है ना ओन हाउस में है, तो इन अ वे अभी की वीडियो के लिए हम उसको न्यूट्रल कैटेगरी में रखेंगे और मैं आगे की वीडियोस में मैं फर्दर टॉपिक्स कवर करूंगा कि वो क्या कॉम्बिनेशंस होते हैं। दूसरा combination, condition of the seventh lord, again क्या वो एग्जॉल्टेड है या वो डेबिलिटेटेड है या फिर वो ओन हाउस में है। सेवेंथ लॉर्ड यानी Bhavesh, तो इस केस में मैं एक libra असेंडेंट का चार्ट ले रहता हूं और मैं ये देखूंगा कि सेवेंथ लॉर्ड की स्थिति कैसी है। तो हमें तीनों अलग-अलग कॉम्बिनेशन में दिख रहा है कि दो कॉम्बिनेशन में सेवेंथ लॉर्ड एक में एग्जॉल्टेड है, एक में ओन हाउस में है, यानी ये एक स्ट्रॉन्ग चार्ट या स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन दिखाता है मैरिज या पार्टनरशिप के लिए। और लास्ट कॉम्बिनेशन जहां सेवेंथ लॉर्ड आपका नीच का हो गया मंगल, तो ये थोड़ा सा एक वीक पैरामीटर हो जाता है इस योग का। Steps to follow for combination two, जब हमें Bhavesh की स्थिति देखनी है तो स्टेप वन आप चेक करोगे व्हाट नंबर यानी rashi is written in the seventh house. Step two, उस राशि नंबर के मालिक यानी लॉर्ड कौन है। नंबर थ्री, जो वो लॉर्ड है उनकी स्थिति अगर एग्जॉल्टेड या ओन हाउस है तो स्ट्रॉन्ग मैरिज और पार्टनरशिप हो गई। और नंबर चार स्टेप, अगर सातवें घर के जो मालिक हैं वो अगर डेबिलिटेटेड है तो वो मैरिज थोड़ी सी वीक और प्रॉब्लम्स इन पार्टनरशिप दिखाएगी। और लास्ट स्टेप, अगर एग्जॉल्टेड या डेबिलिटेटेड नहीं है ना ओन हाउस है, तो अभी के लिए आप इस वीडियो के मकसद से उसको अभी इग्नोर करके चलिए, इसको मैं फर्दर वीडियोस में ढंग से डिस्कस करूंगा। तीसरा कॉम्बिनेशन, अगर गुरु यानी jupiter ग्रह की दृष्टि आपके सप्तम भाव पे पड़ जाती है, चाहे वो ग्यारहवें घर में बैठ के पड़े, तीसरे घर में बैठ के पड़े या पहले घर में बैठ के पड़े, तो उनकी दृष्टि पड़ेगी शादी के घर पे। तो jupiter की दृष्टि को ज्योतिष में हम अमृत बोलते हैं। तो जनरली स्पीकिंग कभी भी जब गुरु की दृष्टि किसी भी घर पे पड़ जाती है, उस घर को बहुत प्रोटेक्शन मिलती है। इनफैक्ट उस घर के जो पैरामीटर्स हैं, एट्रीब्यूट्स, वो भी बहुत पॉजिटिव हो जाते हैं। तो अगेन ये एक बहुत पावरफुल कॉम्बिनेशन हो जाता है टू सी। चौथा कॉम्बिनेशन, आपका जो अष्टक वर्ग का स्कोर है सातवें घर का, वो 28 या उससे ज्यादा हो। तो कुंडली में एक कॉन्सेप्ट है अष्टक वर्ग, जिसका टोटल स्कोर होता है 337। ये 12 घरों के एडिशन से बना होता है। तभी जब हम 12 घरों को 337 से डिवाइड करते हैं तो एक टेंटेटिव 28 का एवरेज स्कोर आ जाता है। अष्टक वर्ग का रूल ये कहता है कि अगर किसी के भी अष्टक वर्ग के घर का स्कोर 28 या उससे ज्यादा है, इनफैक्ट 30 क्रॉस कर जाता है, तो वो घर स्ट्रांग हो जाता है। वही अगर स्कोर 28 से लोअर चलने लग जाए, इनफैक्ट 25 और बिलो हो जाए, तो वो घर थोड़ा एवरेज हो जाता है। तो आप ये चेक करोगे कि एक कुंडली में जो सातवां घर है उसमें वो छोटा सा जो डिजिट यानी राशि लिखी है, उसको अष्टक वर्ग में स्कोर कितना दिया हुआ है। तो अगेन रूल ये है कि अगर आपका अष्टक वर्ग का स्कोर सातवें घर का, उसमें जो राशि लिखी है वो 28 या प्लस है, तो फिर अगेन आपकी जो पार्टनरशिप या शादी है वो एक स्ट्रॉन्ग शादी या पार्टनरशिप बन जाएगी। पांचवा कॉम्बिनेशन बहुत इंटरेस्टिंग और यूनिक कॉम्बिनेशन है। Condition of the seventh lord भी एग्जॉल्टेड है and planet sitting in the seventh house वो भी एग्जॉल्टेड है। फॉर एग्जाम्पल एक libra असेंडेंट का चार्ट ले लेते हैं। इसका सेवेंथ लॉर्ड mars उच्च का होके एग्जॉल्टेड होके बैठ गए आपके फोर्थ हाउस में, और हम देखेंगे कि 7th House में sun बैठे हुए हैं एग्जॉल्टेड होके। तो एक बड़ा यूनिक कॉम्बिनेशन है जहां सप्तम भाव के अंदर भी सूर्य उच्च के होके बैठे हैं और सप्तम भाव का मालिक भी उच्च का होके बैठा है। तो अगेन ये बहुत स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन हो गया मैरिज और पार्टनरशिप के लिए। तो गाइज ये मैंने आपको पांच कॉम्बिनेशन बताए बहुत briefly, which either result in a strong marriage और पार्टनरशिप और इट डजंट। बट हमें इसको बहुत सारे डिस्क्लेमर्स के साथ लेके चलना पड़ेगा। हमें बहुत सारे पैरामीटर्स देखने पड़ रहे होते हैं कि आपकी दशा अंतरदशा कौन सी चल रही है, आपके ग्रह कौन से नक्षत्र में प्लेस्ड हैं, कौन से साइन में हैं, वो सारी बातें बहुत इन्फ्लुएंस करती हैं। बट ओवरऑल कोई भी कॉम्बिनेशन, चाहे वेल्थ का हो, चाहे आपका मैरिज का हो या किसी भी चीज़ का हो, ये इन चार पांच चीज़ों पे बेस्ड होता है। एक तो आप भाव की स्थिति देखेंगे कि वो हाउस कैसा है, सेकंड आप देखेंगे Bhavesh की स्थिति कैसी है, कंडीशन ऑफ that लॉर्ड। तीसरा आप देखेंगे उस पर कोई दृष्टि कोई पड़ रही है, afflicted तो नहीं पड़ रही, अच्छे ग्रह की पड़ रही है। चौथा आप देखोगे उसका कारक यानी significator, उसका इंपैक्ट कैसा है। और पांचवा placement of Planet भी देखेंगे। सातवां घर जो आपकी शादी को दिखाता है, आपकी पार्टनरशिप को दिखाता है, वो केवल सिर्फ एक इंडिविजुअल चार्ट के बेसिस पे नहीं देखी जा पा रही होती। आपको ये भी देखना पड़ रहा होता है कि जिस इंसान से आप पार्टनरशिप करोगे, या जो इंसान आपके स्पाउस है उनके चार्ट में उनके 7th लॉर्ड की स्थिति कैसी है, उनके 7th House में कौन सा प्लैनेट बैठा है। तो ये सारे पैरामीटर्स भी हमें देखने पड़ेंगे guys. Generally speaking for males जो कारक हो जाती हैं उनकी वाइफ्स को रिप्रेजेंट करते हैं, वो हो जाता है प्लैनेट venus, शुक्र। तो शुक्र की स्थिति भी देखते हैं हम कि आपकी जो एक मेल है उसके लिए जो उसकी स्पाउस हो गई, उसकी वाइफ, वो कैसी उसके चार्ट में रिफ्लेक्ट करेंगे। ऑन द अदर हैंड जो एक फीमेल है उसके लिए planet Jupiter is the कारका ऑफ हस्बैंड्स। तो jupiter की स्थिति, jupiter की प्लेसमेंट बहुत कुछ डिटरमिन करती है कि जो एक फीमेल है उसके लिए उसके हस्बैंड का रिलेशन कैसा होगा। Having said all of that, ये तो कारक की बात हो गई। हम एस्ट्रोलॉजी में ऐसी भी रेमेडीज कर रहे होते हैं जहां अगर किसी की शादी थोड़ी सी प्रॉब्लमैटिक चल रही है तो हम उनको सजेस्ट करते हैं कि आप पार्टनरशिप कर लीजिए, ताकि जो भी आपकी शादी का बर्डन और नेगेटिविटी है वो आपके पार्टनरशिप पे जाना शुरू हो जाए और आपकी शादी को रिलीफ मिलना शुरू हो जाए। तो गाइस बहुत सारी रेमेडीज भी होती हैं जो की जा रही होती हैं। ऐसा भी होता है कि अगर आपकी शादी afflicted है या थोड़ी सी प्रॉब्लमैटिक है तो ऐसा सजेस्ट किया जाता है कि आप एग्जैक्टली एक साल के बाद शादीशुदा होने के बाद आप री मैरिज कर लीजिए। ये भी जैसे बहुत अच्छी रेमेडी हो जाती है। एस्ट्रोलॉजी का मोटिव किसी को डीमोटिवेट करना या डीमोरलाइज करना नहीं होता। एस्ट्रोलॉजी का मोटिव ये होता है कि आप अपनी लाइफ और अपने चार्ट को समझ के उसका बेस्ट यूटिलाइज कर पाएं। तो गाइज ये था 7th House, आपकी शादी कैसी होगी, आपकी पार्टनरशिप कैसी होगी। जनरली हम इन कॉम्बिनेशन से बेसिक, अ, लेवल प्रिडिक्शंस बना सकते हैं ना, grass root level for beginners. आप इन चीज़ों को यूज़ करिए, आप चार्ट्स पे अप्लाई करिए और आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपका जो ये prediction थी कितनी राइट गई या कितनी रॉन्ग गई। तो गाइज मैंने 5 पैरामीटर आपको बताए टू एसर्टेन कि एक स्ट्रॉन्ग मैरिज या पार्टनरशिप कैसी देखी जाती है। आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक करिए, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, आप मुझे अपना फीडबैक ज़रूर कमेंट सेक्शन में शेयर करिएगा कि जब आपने योग अपने चार्ट्स या जान पहचान वालों पे लगाया तो क्या उनकी भी स्ट्रॉन्ग मैरिज या पार्टनरशिप दिखी या ऐसा कुछ नहीं था। I will see you in the next video.